Scoliodon का डाइजेस्टिव सिस्टम किस प्रकार से है, Scoliodon का respiratory system, nervous system, sensory organs, circulatory system किस प्रकार का है, और इनमें लॉरेंजनी की तुम्बिकाएं क्या होती हैं, एंडोस्केलेटन, एक्सोस्केलेटन किस प्रकार से होता है, तो इन सब के बारे में हम इस वीडियो क्लास में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले जान लेते हैं कि जो Scoliodon है उसको और क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं कुत्ता मछली, Dog fish भी कहते हैं। अब देखिए, जो सभी मछलियां हैं वो क्या हैं, सुपर क्लास पीसीज के अंतर्गत रखी गई हैं। और जो मछलियां होती हैं मूलतः क्या होती हैं, जलीय होती हैं और जॉ बियरिंग वर्टिब्रेट्स हैं। इनमें श्वसन के लिए क्या पाए जाते हैं, गिल्स पाए जाते हैं। और तैरने के लिए क्या होते हैं, तैरने के लिए इनमें युग्मित पख यानी इसी को कहते हैं पेयर्ड फिन्स पाए जाते हैं। जैसे कि हम डायग्राम में देख रहे हैं, ये क्या है, ये पेयर्ड फिन्स होते हैं। अब देख लेते हैं सबसे पहले इसका सिस्टमेटिक पोजीशन, इसका क्लासिफिकेशन किस प्रकार से है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले इसका देखिए फाइलम क्या है, फाइलम है इसका कार्डेटा, सब फाइलम है वर्टिब्रेटा, डिवीजन कौन सा है इसका, नैथोस्टोमेटा, सुपर क्लास है पिसीज, क्लास है इसका कॉन्ड्रिक्थीज, इसके बाद है सब क्लास। सब क्लास क्या है इसका, सब क्लास है सिलेकियाई, आर्डर क्या है इसका, स्क्वेलीफॉर्मीज या प्लूरोट्रिमेटा, फैमिली क्या है, कार्कैरिनिडी, जीनस क्या है, Scoliodon, और इसकी स्पीसीज कौन सी है, Scoliodon साराकोवा है। तो इस प्रकार से ये है इसका सिस्टमेटिक पोजीशन। अब इसका external features देख लेते हैं किस प्रकार से होता है। तो इसके external features की बात करें तो शेप, साइज एंड कलर किस प्रकार से होता है। देखिए, जो इनका शरीर होता है, जो इनकी बॉडी होती है, वो किस प्रकार से होती है, लंबी होती है। ठीक है, जैसे कि हम इस डायग्राम में देख रहे हैं, लंबी होती है। और आकार में क्या होती है, तर्कु के समान यानी स्पिंडल के समान, तथा पार्श्वों से चपटा होता है। और इसका जो नौकाकार या धारा रेखित आकार है, इसी को क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइन फॉर्म। तो ये क्या करते हैं कि जल के प्रतिरोध को कम करके तैरने की गति को तीव्र व आसान बनाता है। एक पूर्ण वृद्धि प्राप्त Scoliodon की लंबाई कितनी होती है, लगभग 60 सेंटीमीटर होती है। ठीक है, अब देखिए बॉडी पार्ट्स की इनकी बात करें कि शरीर के भाग कितने होते हैं, तो Scoliodon का जो शरीर होता है उसको तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। कौन-कौन सा? हेड, ट्रंक और टेल। हेड का मतलब हो गया शीर्ष, ठीक है, हेड का मतलब हो गया शीर्ष यानी आगे का भाग। और इसके बाद है ट्रंक, ट्रंक क्या हो गया? धड़, ठीक है। और इसके बाद है टेल, टेल हो गया पूंछ। तो इस प्रकार से Scoliodon के शरीर को तीन भागों में डिवाइड किया जा सकता है। आप देखिए जो ये Scoliodon है इसके अग्र अग्र जो इसका छोर है उस पर क्या होता है, ये नुकीले तुंड यानी कि स्नाउट है ना, ये नुकीले तुंड स्नाउट या इसी को कहते हैं रोस्ट्रम में विकसित होता है। और क्या होते हैं, स्किन में दबे असंख्य पट्टाभ या इसी को कहते हैं प्लेकॉइड सलकों के पीछे की तरफ मुड़े और उभरे कंटकों के कारण शरीर तल क्या होता है इनका, खुरदुरा होता है। फिर इसके बाद इनकी फिन्स की बात करें यानी कि जो पख होते हैं इनके, देखिए इस डायग्राम से हमें समझ में आ जाएगा ये क्या है, ये स्केल्स है ना, ये जो खुरदुरे टाइप में स्केल्स हो गए ये। और ये क्या है, ये फिन है, ठीक है। और देखिए गिल्स कहाँ पे होते हैं इनके, ये, ये यहाँ पे क्या है, ये गिल्स हैं। तो इनके जो पख होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, वो दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। Dog fish के जो फिन्स हैं वो देह भित्ति यानी कि बॉडी वॉल के क्या होते हैं, पर्दे जैसे आउट ग्रोथ हैं, ठीक है। Dog fish के जो फिन्स हैं वो क्या हैं, बॉडी वॉल के पर्दे जैसे आउट ग्रोथ हैं। और फिन्स कितने प्रकार के होते हैं, फिन्स दो प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? पहला हो गया अनपेयर्ड या इसी को कहते हैं मीडियन फिन्स, और दूसरा हो गया पेयर्ड या लेटरल फिन्स। इसके बाद बात करते हैं इसकी आईज की, इसके नेत्र किस प्रकार के होते हैं। तो देखिए सिर के प्रत्येक पार्श्व में एक स्पष्ट गोल नेत्र है। पलकें त्वचा की अल्प विकसित उभार तथा अगतिशील होती हैं, लेकिन खतरे के समय एक अग्राधरीय स्थिति गतिशील निमेषक पटल फैलकर नेत्र को ढक लेता है। जैसा कि हम इस डायग्राम में देख रहे हैं, ये क्या है, ये Scoliodon की नेत्र है, आईज है।
इसके बाद बात करें इसके देह छिद्र की, ठीक है, यानी कि बॉडी एपर्चर की। तो इसमें से इसके कई देह छिद्र होते हैं, जैसे कि देखिए माउथ हो गया, ठीक है, नेरीज हो गया, एक्सटर्नल गिल्स हो गए, क्लोएकल एपर्चर हो गया, एब्डोमिनल पोर्स हो गया, काउडल पिट्स हो गया, लेटरल लाइन एंड पोर्स हो गए, एम्पुलरी पोर्स हो गए। ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम की दृष्टि से ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें से क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, इसलिए डिटेल से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो इसको समझ लीजिए सबसे पहले। देखिए साथ में डायग्राम जब हम देखते हैं ना तो हमें और भी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, इसीलिए डायग्राम से पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो अब इसमें से जब हम इसके मुख की बात करते हैं तो देखिए दोनों जबड़ों में मुख जो होते हैं इनके दोनों जबड़ों में पैने, नुकीले और पश्चदिष्ट दांतों की एक या दो कतारें होती हैं, ठीक है, ये। और ये क्या करते हैं, जो शिकार पकड़ने के लिए अनुकूलित होते हैं, ठीक है, लेकिन चबाने के लिए नहीं। तो देखिए यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। एक क्वेश्चन यहाँ से ये बन सकता है कि जो Scoliodon का मुख है उनमें से उनके जो दांतों की कतारें होती हैं तो क्या वो शिकार पकड़ने के लिए अनुकूलित हैं या चबाने के लिए? तो ये शिकार पकड़ने के लिए अनुकूलित हैं, लेकिन चबाने के लिए नहीं। इसके बाद दूसरा छिद्र है इसका नेरीज, यानी कि इसी को कहते हैं नासा छिद्र। नासा छिद्र क्या है? यह जो है पूर्णतः ये वाला, ये क्या है, ये पूर्णतः ऑल फैक्ट्री है, यानी सूंघने के लिए, ठीक है, इसी को कहते हैं घ्राण, यानी कि सूंघने की जो क्षमता होती है वो यहीं से ही ये करते हैं। इसके बाद है एक्सटर्नल गिल स्लाइड्स, तो ये कितने होते हैं, एक से पाँच होते हैं। पांच तिरछे गिल छिद्रों की एक सीरीज पाई जाती है, ठीक है, ये पांच जो है तिरछे गिल छिद्रों की एक सीरीज पाई जाती है। और ये क्या करते हैं, अंदर की ओर गिल पाउच द्वारा फेरेंजियल कैविटी में खुलते हैं तथा श्वसन क्रिया में भाग लेते हैं, ठीक है, इनका मेन फंक्शन क्या है, ये श्वसन क्रिया में भाग लेते हैं। फिर इसके बाद है क्लोइकल एपर्चर, ये क्या होते हैं, इसी को कहते हैं अवस्कर छिद्र। अवस्कर छिद्र नीचे की तरफ, ठीक है, तो ये देखिए ये है अवस्कर छिद्र नीचे की तरफ ये। तो ये क्या होते हैं, पूंछ के मूल पर दोनों श्रोणि पखों के बीच में एक लंबी मीडियल ग्रूव या अवस्कर छिद्र खुलता है, ठीक है। अब इसके बाद क्या है, एब्डोमिनल पोर्स। एब्डोमिनल पोर्स ये कहाँ पर होता है एब्डोमिनल पोर्स? तो देखिए इस डायग्राम में यहाँ पर हमें ये समझ में आ रहा है कि ये एब्डोमिनल पोर्स है यहीं पर ही, ठीक है, एब्डोमिनल पोर्स है। तो यहाँ पर जो एब्डोमिनल पोर्स है इसी को कहते हैं उदरीय छिद्र। इसके बाद है काउडल पिट्स, यानी कि पुच्छ गर्त।
ये कॉडल पिट्स पुच्छ गर्त होती है। और इसके बाद है फिर कौन सा, लेटरल लाइन एंड पोर्स, यानी कि पार्श्व रेखा और छिद्र। इसके बाद है एम्प्यूलरी पोर्स, ठीक है, ये एम्प्यूलरी पोर्स ये सबसे आगे है यहाँ पर। तो ये एम्प्यूलरी पोर्स है, इसी को कहते हैं तुम्बिका छिद्र, ठीक है, तुम्बिका छिद्र। सिर और रोस्ट्रम पर जो सेंसरी ऑर्गन्स हैं, यानी कि लॉरेंजनी तुम्बिकाओं के छोटे छोटे तुम तुम्बिका छिद्रों के अनेक समूह खुलते हैं, ठीक है। तो ये छिद्र होते हैं, तो ये ये क्या कहलाते हैं, एम्प्यूलरी पोर्स। तो इस प्रकार से ये हो गया इसके देह छिद्र, यानी कि बॉडी एपर्चर। फिर इसके बाद है एक्सोस्केलेटन, यानी कि बहिकंकाल, बाह्य कंकाल। तो इसमें से इसके तीन पॉइंट हैं इसके बाह्य कंकाल में से। तो सबसे पहले है जैसे इसका structure of a placoid scale, फिर है इसका development of a placoid scale, फिर इसके बाद है होमोलॉजी ऑफ प्लेकॉइड स्केल्स। ये यहाँ पर प्लेकॉइड्स का डायग्राम दिया गया है ये। तो इसमें से क्या होते हैं कि जैसे कि structure of a placoid scales है, तो इसमें से जो ये प्लेकॉइड शल्क की जो संरचना है, इसमें से क्या होता है कि प्लेकॉइड स्केल जो Dog fish की स्किन की क्या है, ये विशिष्टता है। और Dog fish की जो स्किन है वो क्या होती है, सैंड पेपर की तरह होती है, खुरदुरी होती है, ठीक है। खुरदुरापन बहुत छोटा, कठोर और दांत के सदृश डर्मल दंतिकाओं के कारण होता है, जो प्लेकॉइड स्केल कहलाते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद दूसरी दूसरे स्टेप की बात करें, यानी कि development of a placoid scale, ये क्या है, तो एपिडर्मिस के ठीक नीचे डर्मिस की कुछ मीजोडर्मल कोशिकाओं द्वारा एकत्रित होकर के एक डर्मल पैपिला का निर्माण स्केल डेवलपमेंट का क्या है, ये प्रथम संकेत है, ठीक है। फिर इसके बाद है होमोलॉजी ऑफ प्लेकॉइड स्केल, यानी कि प्लेकॉइड शल्कों की समजातता इसी को कहते हैं। तो ये क्या है कि प्लेकॉइड जो स्केल हैं वो वर्टिब्रेट्स के दांतों के अग्रज माने जाते हैं। तो दोनों का मूलतः समान आकार, संरचना और भ्रूणीय परिवर्धन इन्हें क्या करते हैं, इन्हें समजात संरचनाएं दर्शाता है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये हो गया इसका एक्सोस्केलेटन। फिर बात करें इसके सीलोम और विसरा की बात करें, प्रगुहा और आंतरांग। तो इसमें क्या है कि जो पेरिकार्डियल जो कैविटी है वो फेरिंग्स के नीचे स्थित होती है, तो जो dog fish की देह गुहा या प्रगुहा है ये बड़ी तथा दो असमान कक्षों में विभाजित रहती है। कौन कौन सी? पहली पेरिकार्डियल कैविटी और दूसरी है एब्डोमिनल कैविटी। ठीक है, तो इसमें से जो पेरिकार्डियल जो कैविटी है, देखिए यहाँ पे डायग्राम में, ये जो ये इसकी पेरिकार्डियल कैविटी है, यहाँ पे ये फेरिंग्स के नीचे स्थित होती है और एलिमेंट्री कैनाल हो गया, लीवर हो गया, और क्या हो गया, पैनक्रियास हो गया, स्प्लीन, ये सब क्या हैं, ये सब विसरा कहलाते हैं, आंतरांग हैं ये सब। तो ये सब इसी के अंदर ये सब रहते हैं। अब इसके डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो देखिए डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या होता है कि एलिमेंट्री जो कैनाल है वो जिसमें से भोजन गुजरता है और इसमें से जो खुलने वाली जो ग्लैंड्स हैं वो सब इसमें सम्मिलित होती हैं। एलिमेंट्री कैनाल क्या क्या करती है कि मुख से आरंभ होकर के एनस में समाप्त होती है। ठीक है, नीचे का पार्ट हो गया एनस। अब देखिए यहाँ पर ये डायग्राम बना हुआ है, ये इसका डाइजेस्टिव सिस्टम का। तो इसमें से क्या है कि आहार नाल मुख से आरंभ होकर के एनस में समाप्त होती है और ये शरीर की अपेक्षा अधिक लंबी है और इसमें जो इनके पार्ट्स हैं, अंग हैं जितने भी, ये सब सिस्टम इसमें शामिल होते हैं। जैसे इसमें बक्कल कैविटी हो गई, ठीक है, ये बक्कल कैविटी हो गई, और फेरिंग्स हो गया, फेरिंग्स, इसके बाद ईसोफेगस हो गया, ईसोफेगस, स्टमक हो गया और पैनक्रियास हो गया, ठीक है, ये स्टमक हो गया। तो इस प्रकार से इसमें से ये इंटेस्टाइन अंदर की तरफ हो गए, लीवर हो गया, ठीक है, ये लीवर हो गया, गॉल ब्लैडर हो गया, बाइल डक्ट हो गया, ठीक है, पाइलोरिक स्टमक हो गया ये। तो इस प्रकार से ये सब इसमें अंदर से इसके शामिल होते हैं, सम्मिलित होते हैं। अब देखिए इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, Scoliodon एक परभक्षी मांसाहारी है। ये क्या करता है, अन्य मछलियों को खाती है, ठीक है, और ये भोजन को बिना चबाए ही निगल जाती है, क्योंकि हमने अभी पहले पढ़ा है कि ये जो इसके दांत हैं ये शिकार पकड़ने के काम आते हैं, चबाने के काम नहीं आते हैं। अब है इसका अगला पॉइंट रिस्पायरेटरी सिस्टम। तो जो इसका श्वसन अंग है Scoliodon का, वो क्या होते हैं, पांच जोड़ी गिल पाउच तथा उनमें उपस्थित क्लोम या गिल्स होते हैं।
और ये dog fish जो है, यानी कि जो Scoliodon है, ये जलीय प्राणी होने के कारण श्वसन के लिए क्या है, पूर्णतः जल में घुली ऑक्सीजन पर निर्भर करती है। इस प्रकार से श्वसन क्या होता है, एक्वेटिक होता है, जलीय होता है। Scoliodon के जो श्वसन अंग हैं वो क्या है, पांच जोड़ी गिल पाउच तथा उनमें उपस्थित गिल्स हैं। ठीक है, ये डायग्राम को अगर हम देखें तो ये देखिए, ये क्या है इसके, ये गिल पाउच और बाकी अंग हैं इसके अंदर। तो इस प्रकार से जो इसका श्वसन अंग है वो पांच जोड़ी गिल पाउच और उनमें उपस्थित क्लोम या गिल्स हैं। अब बात करें इसके नर्वस सिस्टम की, लेकिन इससे पहले बात कर लेते हैं इसके एंडोस्केलेटन यानी कि अंतःकंकाल के बारे में। तो देखिए जो एंड Scoliodon का जो एंडोस्केलेटन है, आंतरिक कंकाल है, वो पूर्णतः क्या है, किसका बना होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कार्टिलेज का बना होता है। इसी को क्या कहते हैं, उपास्थि का बना होता है। और क्या होता है, जो पट्टाभ, जो यहाँ पे इनकी सलकें होती हैं, उनकी आधार पट्टिकाओं के अतिरिक्त अन्य कोई वास्तविक अस्थियां नहीं होती हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट यहाँ पे क्लियर हो गया कि जो एंडोस्केलेटन है वो पूर्णतः किसका बना होता है, कार्टिलेज का बना होता है, यानी कि उपास्थि का बना होता है। एक जो एडल्ट एंडोस्केलेटन के, यानी कि एक जो एडल्ट Scoliodon है उसके एंडोस्केलेटन के कशेरुक दंड में एक दूसरे के पीछे से जुड़े लगभग कितने कशेरुक होते हैं, 130 कशेरुक होते हैं। तो इस प्रकार से ये हो गया इसका अंतःकंकाल। अब बात करें इसके ब्लड वैस्कुलर सिस्टम की, तो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम में क्या है कि सर्कुलेटरी सिस्टम में चार भाग इसके सम्मिलित होते हैं। कौन-कौन से, heart and pericardium, arteries, veins और ब्लड। इसको अब देखिए यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि Scoliodon का जो हृदय होता है, जो हार्ट होता है, वो क्या करता है, केवल डीऑक्सीजनेटेड अथवा वीनस ब्लड प्राप्त करता है, इसलिए यह क्या है, वेनस हार्ट है। ठीक है, ये क्या है, एक वेनस हार्ट है ये। तो इस प्रकार से ये इसका ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है, इसमें से इसके चार भाग सम्मिलित होते हैं। नर्वस सिस्टम की बात करें तो इसमें से इसके तीन पार्ट होते हैं, तीन भाग होते हैं। कौन-कौन से, पहला है इसका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, दूसरा है इसका पेरीफेरल नर्वस सिस्टम और तीसरा है ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम। तो इसमें से जो Scoliodon का नर्वस सिस्टम है, इसमें से जब हम इसके क्रेनियल नर्व्स की बात करें अगर, तो जो ब्रेन से दस जोड़ी क्रेनियल नर्व्स निकलती हैं, ये इसका बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
ठीक है, ये ये इसका डायग्राम है, कपाल तंत्रिकाएं इसी को कहते हैं। तो ब्रेन से क्या होती हैं, दस जोड़ी क्रेनियल नर्व्स निकलती हैं जो उनकी क्रमिक रोमन संख्या और नाम के द्वारा पहचानी जाती हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए इनका नामकरण दिया गया है ना, तो ये सब जितना भी इनका नामकरण है ये सब क्या है, ये इनका रोमन संख्या और इनके नाम के द्वारा पहचानी जाती हैं। तो Scoliodon में कितने जोड़ी क्रेनियल नर्व्स होते हैं, दस जोड़ी क्रेनियल नर्व्स होते हैं। अब देखिए इसका एक पॉइंट और है कि इसमें से ये मोनेरो का रंध्र कहाँ पाया जाता है, तो इसी के Scoliodon के नर्वस सिस्टम में ही एक मोनेरो का रंध्र यानी कि फोरमैन ऑफ मोनेरो कहाँ पे स्थित होता है, ये सेरेब्रम के फर्स्ट और सेकंड तथा थर्ड निलय के बीच का जो छिद्र होता है उसे हम कहते हैं मोनेरो का रंध्र। संवेदी अंग, सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं, तो जैसे सूंघने की क्षमता, देखने की क्षमता, सुनने की क्षमता, ठीक है, स्पर्श करने की क्षमता, तो ये सब क्या है, ये सेंसरी ऑर्गन्स कहलाते हैं। तो इनमें से जो Dog fish के मुख्य सेंसरी ऑर्गन्स हैं उनमें कौन-कौन से हैं, ये ऑलफैक्ट्री ऑर्गन्स यानी कि घ्राण की क्षमता यानी कि सूंघने की क्षमता जो होती है, जैसे जल में घुले रसायन है उनका अगर पता लगाना है तो ये ऑलफैक्ट्री ऑर्गन्स यहाँ पे काम करेंगे, ये इसका सेंसरी ऑर्गन्स हो गया। आइज देखने के लिए हो गया, ईयर्स कान होते हैं सुनने के लिए। इसके बाद इसका न्यूरोमैस्ट और लेटरल लाइन सिस्टम यानी कि तंत्रिका पैपिला, ठीक है, तो इसमें से क्या होता है कि यह जलीय जीवन से संबंधित संवेदी अंगों का एक तंत्र होता है ये भी। इसके बाद है एम्पुली ऑफ लॉरेंजनी यानी कि लॉरेंजनी की तुम्बिकाएं। देखिए ये इस डायग्राम से समझिए, ये जो लॉरेंजनी की तुम्बिकाएं हैं ये, ये सब क्या है, ये डायग्राम है लॉरेंजनी की तुम्बिकाओं का। तो ये वास्तव में होते क्या है, इनका जो है फंक्शन क्या है, मेन इसका कॉन्सेप्ट क्या है, इसका फंक्शन पूछा जाता है। तो ये वास्तव में थर्मोरिसेप्टर होते हैं, ठीक है। पहले इनका काम कुछ साइंटिस्टों ने बताया था कि ये नर्वस सिस्टम की तरह काम करते हैं, लेकिन बाद में पता चला कि वास्तविक रूप से इनका जो मेन फंक्शन होता है वो तापग्राही होता है, थर्मोरिसेप्टर की तरह काम करते हैं ये। और हिंदी में क्या कहते हैं इसको, लॉरेंजनी की तुम्बिकाएं।
इसके बाद है इसका इम्पोर्टेंट लास्ट पॉइंट है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो Scoliodon में जो दोनों लिंग होते हैं वो क्या होते हैं, पृथक पृथक हो, पृथक होते हैं। ठीक है, Scoliodon में दोनों लिंग पृथक होते हैं और सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म यानी कि लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दोनों इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं कि Scoliodon में दोनों लिंग पृथक होते हैं और सेक्सुअल डाइमॉर्फिज्म यानी कि लैंगिक द्विरूपता पाई जाती है। अब देखिए इसका एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और है कि जो मध्यवृक्की वृक्क हैं ये नर Dog fish के क्या है, उत्सर्जी अंग हैं। ठीक है, मीसोनेफ्रिक किडनीज हैं जो, वो मेल Dog fish के क्या हैं, एक्सक्रेटरी ऑर्गन्स हैं, उत्सर्जी अंग हैं। अब इसके बाद फर्टिलाइजेशन इसमें किस प्रकार का होता है, तो फर्टिलाइजेशन इसमें आंतरिक होता है, इंटरनल होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमने Scoliodon की पूरे फुल क्लास को डिस्कस किया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट एनिमल के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए।